सो हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों मेरा नाम बोल कुमार और आप देख रहे हैं Gyan Tech Support YouTube channel. So दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि FL Studio Mobile में किसी भी प्लगइन्स को जो है आप प्रीसेट में कैसे सेव कर सकते हैं और दोस्तों उसे यूज कैसे कर सकते हैं और दोस्तों ये प्रीसेट होता क्या है और इससे फ़ायदा क्या होने वाला है। तो दोस्तों सारा कुछ बताने वाला इस वीडियो में, तो इस वीडियो को एंड तक देखते रहें और इस चैनल पर नए तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें, क्योंकि मैं इस चैनल पे FL Studio Mobile से रिलेटेड वीडियो लाता ही रहता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पे जो है मैंने एक सॉन्ग को रिमिक्स करके रखा है, ठीक है। और यहाँ पे मैं आपको बताऊंगा कि किसी भी एक प्लगइन्स को आप लेके प्रीसेट में सेव कैसे कर सकते हैं और उसे यूज कैसे करना होगा और इसका फ़ायदा क्या है। सबसे पहले तो इसका फ़ायदा क्या है वो हम जान लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे, यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे जैसे कि ये हमारा जो है बेस लाइन मैंने बनाया है, तो इसको थोड़ा सा हम आपको प्ले करके सुना देते हैं, ठीक है। जैसे कि आपने सुन लिया, तो यहाँ पे जो ये हमारा बेस लाइन है और इसके अंदर जो है कुछ प्लगइन्स मैं यूज किया हूँ, ठीक है। मैं आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पे जो है मैं एक रिवर्ब इफेक्ट, इफेक्ट्स जो है, इफेक्ट्स जो है रिवर्ब का, उसे मैं यूज किया हूँ, ठीक है। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पे जो है एक मैं लेबर, लेबर को यूज़ किया हूँ और यहाँ पे जो है इसके अंदर एक और जो है सिंपल डाला हुआ है। तो यहाँ पे जैसे कि आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पे जो मैं यहाँ पे आपको दिख रहा होगा ये जो लेवल, सॉरी ये रिवर्ब जो दिख रहा है, तो रिवर्ब के अंदर यहाँ पे आपको कितना बटन मिलता है, वन टू थ्री फोर फाइव, यानी पांच बटन यहाँ पे मिल जाता है। और पांच बटन को मिला के जो है हम यहाँ पे किसी को माइनस किसी को प्लस, ऐसे मतलब कितना कितना डीबी मैं यहाँ पे रखा हूँ वो आप देख पा रहे होंगे, ठीक है। तो अगर मैं चाहता हूँ सिर्फ एक क्लिक में सारा का सारा सेटिंग हो जाए, ठीक है, सिर्फ एक क्लिक में पूरा का पूरा ये सेटिंग हो जाए तो कितना अच्छा रहेगा, बहुत ही बढ़िया होगा। उसके अलावा यहाँ पे आपको दिख रहा होगा टोन मिक्सर, तो यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ टोन के अंदर भी ऐसे बहुत कुछ छेड़छाड़ किया हूँ इसके अंदर, तो आप जो है इसे भी एक बार चेकआउट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे मिक्सर पर भी मैंने कुछ छेड़छाड़ किया हूँ। तो ये सब चीज़ों को जो है सारा कुछ एक बार सेट कर लेना है, ठीक है। सेट करने के बाद आपको इसे जो है प्रीसेट में जो है सेव कर लेना है, ताकि आप कभी भी ताकि आप कभी भी अगर इस तरह का जो है बेस लाइन या फिर इलेक्ट्रो पैटर्न को बनाते हैं तो आप इसे यूज कर सकते हैं सिर्फ एक क्लिक में, ठीक है। तो मैं आपको दिखाता हूँ, जैसे कि मैं यहाँ पे क्या करूँगा, यहाँ पे मैं क्लिक कर लेता हूँ इस थ्री डॉट पे। थ्री डॉट पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे जो है एक ऑप्शन आता है सेव प्रीसेट नाम से, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्लिक कर लेते हैं। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको जो है डिफ़ॉल्ट दिख रहा है, तो इसका एक नाम दे देना है, कोई सा भी आप नाम दे सकते हैं। तो यहाँ पे कुछ भी आपको नाम दे देना है, तो हम यहाँ पे डेमो लिख देते हैं। तो यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ डेमो, ओके, डेमो मैंने लिख लिया और डन कर दिया। तो यहाँ पे मैं डेमो लिख दिया हूँ, उसके बाद यहाँ पे सेव कर देना है, ठीक है। यहाँ पे मैं सेव कर लेता हूँ। सेव करने के बाद दोस्तों यहाँ से हम ये जो रिवर्ब है इसे हम डिलीट कर देते हैं, ठीक है। आप देख पा रहे होंगे यहाँ से हमारा रिवर्ब जो है डिलीट हो चुका है, आपको दिख रहा होगा, ठीक है। यहाँ पे हम क्या करेंगे, इस वाले एड प्लस पे क्लिक करेंगे। एड प्लस पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे जो हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम चूज करेंगे रिवर्ब, क्योंकि दोस्तों अगर आप रिवर्ब से सेव करते हैं आप किसी भी प्लगइन्स को, यानी जो रिवर्ब से अगर किसी भी प्रीसेट को सेव करते हैं तो आपको वो जो प्रीसेट होगा वो रिवर्ब में ही काम करेगा। अगर आप जो है लिमिटर में से यूज करते हैं तो आपको लिमिटर में ही काम करेगा, ठीक है। या फिर आप फिल्टर, यानी जो चीज़ को आप यूज करते हैं, यानी जिसका भी आप प्रीसेट सेव करेंगे उसी में वो यूज होने वाला है। तो अभी जो मैंने सेव किया है वो किया है रिवर्ब से, ठीक है। तो यहाँ पे हम रिवर्ब पे क्लिक करते हैं। रिवर्ब पे क्लिक करने के बाद दोस्तों अभी जो है आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि ये कितना है, ठीक है। और यहाँ पे ऊपर में आपको जो है डिफ़ॉल्ट दिख रहा है। तो अभी हम इसको जो है उसी वाले जो मैंने अभी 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 जो सेव किया प्रीसेट को, उसी को हम यूज करने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे डिफ़ॉल्ट पे, ठीक है। डिफ़ॉल्ट पे जैसे मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे माई फाइल्स का ऑप्शन आता है, ठीक है। तो यहाँ पे माई फाइल्स पे क्लिक कर लेना। उसके बाद यहाँ पे नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ पे दोस्तों आपको जो है जो आप जो प्रीसेट है वो सेव करके रखे हैं वो यहाँ पे आएगा माई प्रीसेट में, ठीक है। तो यहाँ पे माई प्रीसेट में सेव कर क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे आपको डेमो दिख रहा है, ठीक है, डेमो प्रीसेट। उसके अलावा उससे पहले यहाँ पे जो मैं जो आपको दिख रहा है वो आपको ध्यान दे देना होगा। उसके बाद यहाँ पे हम क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे जो है हमारा डेमो आ चुका है और यहाँ से सारा का सारा चेंज हो चुका है, ठीक है। तो इस तरह से जो आप किसी भी तरह का प्रीसेट आप बना के आप सिर्फ एक क्लिक में यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आए। पसंद हो तो लाइक करें और इस चैनल पर नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें, क्योंकि मैं इस चैनल पे इसी तरह का वीडियो लाता ही रहता हूँ। तो चलिए मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।